हलो माई डियर स्टोरेंट सद्यान्द एफट के यूटूब चैनल में आप सभी बच्चों का एक वार फिर से स्वागत है मैं रभी बर्मन आज जो डिसकेशन है वो पेपर है इसका जो इसका जो एक्जामनेशन है इसी एलेक्ट्रोनिक्स और कम्मुनिकेशन इंजिनिरिंग फोर्थ सेमस्टर वालों का 19th of July को है और double E triple E जो है उनका I think 20 seconds या 23rds को है तो इस पेपर में कैसे तैयारी करें कौन important questions है पूरे concept wise हम लोग 3-4-5 वीडियो में discuss करेंगे I think इससे आप लोग को काफी मदद मिलेगा और यह वीडियो केबल यह 3-4 लेक्चर यदि आप देखते हैं तो उमीद करते हैं कि आप लोग fail तो नहीं होंगे ठीक है तो पास तो आप आराम से कर जाएंगे तो हमारे साथ बन करीब करीब 65 मार्स कराता है और microprocessor जो है यह वह भी content करता है तो 65 के बाद आप अधर जो है वह microprocessor content करता है तो हम लोग फिलहाल जो हम लोग का मोटो है कि कम समय में बेहतर तैयारी को कैसे करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिजिटल टैकनिक तो इसमें हम लोग अध् 22 से 24 questions होंगे और बहुत बच्चों का था कि सर ये इस question का ये जो important question आप दिये हैं इसका solution दे देजे तो वक्त जितना मिल पा रहा है हम लोग कोसिस करते हैं कि YouTube के माध्यम से आप सभी बच्चों तक इसका solution पहुचाया जाए या तो ये तो fourth semester जो है बच्चे काफी इस वार प examination दे रहे हैं वो अभी तक तो corona के बरुसे थे कि corona आएगा और promote कर जाएंगे बट इस वार ऐसा नहीं हुआ इस वार आपको examination देनी है और examination देना है और pass भी करना है तो ऐसे चीजे अभी हो सकता है कि एक particular problem आप skip करके देखे तो बन जाए बट उसमें जो concept होगा उस concept से आपको यदि आप पूरा total videos देखते हैं complete तो उससे आपका preparation और आगे जो numbers of problems बनेंगे वो काफी असान हो जाएंगे तो चलिए start करते हैं digital technique and microprocessor तो ये जो video है ये EC ये अभी जो हम discuss करेंगे वो तीनों branch के लिए common है जो topic discuss करेंगे इससे एक question पूछने की सम्हावनाएं होती है और पूछा भी जाता है that is called number system है ना number system हम लोग अभी discuss करेंगे फिर further हम लोग आगे discuss करेंगे इस पे हमने 4 question set किया है और 4 जो important question set किया है यदि आप उस 4 problem को बना लेते है तो almost number system का जीतना भी conversion है वो आप बहुत असानी से बना पाएंगे तो ये तीनों ही branch के लिए बहुत important है तो number system जो बच्चे बिलकुल भी नहीं पड़े हैं उसके लिए हम लोग just start कर रहे हैं कि आज से 3 से 4 या maximum 5 video lecture आप लोग देखे I think कि इतना ही में आप लोग pass कर चलिए तो number system क्या है सबसे पहले जल्दी जल्दी में हम लोग discuss करेंगे कि number system में हम आते हैं number system is nothing but it is a representation of number in different way मतलब एक numbers को आप different तरीकों से कैसे represent करते हैं ये हम लोग number system में पढ़ते हैं जैसे हम लोग जो currency है currency को भी हम लोग different aspects में जैसे इंडिया में हम लोग rupees के नाम से जापान में yen के नाम से अमेरिका में dollar के नाम से जानते हैं उसी तरह से हम लोग number system is nothing but it is a system and that represent numbers in different way ये definition आपसे कुछ कोई नहीं पूछने वाला question जहां है वहां पे आते number system में हम लोग mostly जो standard number system होते हैं एक है decimal number हम लोग जो standard पढ़ते हैं number system उस पे आते हैं दूसरा है binary number system तीसरा है octal number system और चौथा है hexadecimal number system just हम लोग concept deal करेंगे and then after important question को deal करेंगे ठीक है तो ये चार important number standard number system है यहां पे जो बेस होता है decimal number में 10 होता है ये बेस बतलाता है कि यहां पे इस decimal number को हम 10 different तरीकों से represent कर सकते हैं, जैसे आप Indian currency की बात करें, रूपी की बात करें तो रूपी में आप देखते हैं तो 2000 की नोट, जैसे 2000 है 500 की नोट है 100 की नोट है, 200 की नोट है, 50 की है, 20 की है, 10 की है, 5 की है, एक की है, यह different symbol से और इसी को combine करके हम बड़ा से बड़ा rupy तक पहुँच जाते ह से decimal number system में 10 different symbol है जिसको हम जिससे हम लोग decimal number को represent करते हैं और बड़ा से बड़ा decimal number इसके combination से हम represent करते हैं that is 0 to 9 अब देखोगे 0 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 total 10 number 10 symbols हैं जैसे बहुत बड़ा number यदि 282 ही लिखना है तो this is the symbol between 0 to 9 this is also between 0 to 9 and this is also between between 0 to 9 either is symbols को repetition of these symbols हम लोग कोई भी बड़ा से बड़ा number decimal में represent करते हैं उसी तरह से जब आते हैं binary तो binary का base होता है 2 और यहां पर जो numbers को हम लोग represent करते हैं वो cable दो तरीकों से represent करते हैं 0 या 1 देखे यहां पर base 10 था तो 0 से हम 9 गए और यहां base 2 है तो 0 से 1 similarly यहां पर base 8 है यहां हम जाते है 0 से 7 यानि कि 0 1 2 3 4 5 6 and 7 यदि रहे तो वो octal number में है और यहां पर आते हैं hexadecimal और hexadecimal number में question पूछा जाता है कि hexadecimal number क्या है this is called alpha numeric number system क्योंकि यहां पर cable number से ही represent नहीं करते बलकि alphabet से भी numbers को represent करते हैं hexadecimal represent 16 और यहां पर 16 different तरीकों से हम लोग number को represent करते हैं और वो number है 0 से लेके 9 तक है 10 यहां पर symbol आ जाते हैं और यहां पर 10 को हम लोग A से represent करते हैं 11 को B से 12 को C से 13 को D से 14 को E से 15 को F से देखिए यहां पर 10 के बाद 11 12 13 14 15 और 16 यही total symbols हैं जिसके help से हम लोग क्या करते हैं hexadecimal number system को represent करते हैं तो यह 4 standard number system अभी हमने जाना decimal क्या है binary क्या है octal क्या है और hexadecimal का symbols क्या क्या है जिससे हम represent कर सकते अब एक सवाल कोई पूछेगा सर दो साथ दो यह decimal number है यह octal number है यह hexadecimal number है तो देखिए यह decimal में भी हो सकता यह octal में भी हो सकता यह hexadecimal में भी हो सकता यह binary में नहीं हो सकता क्योंकि seven binary में defined नहीं है two binary में defined नहीं हाँ यह किस number system में होता उसके लिए हम लोग यह representation use करते हैं यह number लिखने के बाद यह suffix में यदि eight लिख दे तो वह मान लेते हैं हम यह octal number system की बात कर रहे हैं यहाँ suffix में यदि 10 लिख दे तो इसका मतलब हो जाता है कि हम एक decimal number की बात कर रहे हैं और suffix में 16 जब लिखते हैं तो इसका मतलब होता है 16 या फिर h लिखते हैं इस number के साथ तो इसका मतलब होता है हम hexa decimal number system की बात कर रहे हैं चली अभी तक जो हम लोग आम तोर पे यूज कर रहे होते हैं वो number था decimal number system इसलिए by default यह decimal होता था इसलिए हम लोग base का use नहीं करते थे symbols representation proper represent नहीं करते थे क्योंकि by default हम मान लेते थे यह decimal है चली सवाल आपका यहां से भी नहीं पूछना है कि कौन octal है कौन decimal है सवाल जो number system में पूछना है वो conversion से पूछना है conversion of one system to another system जो की बहुत ही important है उस पे हम लोग जाएंगे और सवाल कैसे पूछेंगे उस पे आएंगे तो देखे अभी तक हमने चार standard number system सीखा decimal है binary है octal है और hexadecimal है तो इसमें conversion one number system to another number system कैसे convert करेंगे यह सवाल पूछा जाता है तो देखे इसके लिए हम एकदम special बता रहे है एक chart बस यह याद रखना है कि यह d for decimal and this is here binary b this is octal and this is hexadecimal ठीक है बस यह chart को सिर्फ याद रखिए और यहां से आप कभी भी miss नहीं कीजिएगा यदि आप बनाने अभी बैठेंगे तो इसमें क्या होता है अभी तक आप लोग confuse करते कि इसमें 2 से divide करना कि इसमें 8 से divide करना तो बस decimal आपको इधर लिखने है इधर binary इधर octal और इधर hexa बस इस chart को याद रखिएगा conversion कितने हो सकते हैं पहले उसमें आते हैं तो पहला बोल सकता है decimal number दे दे और बोल दे की binary आपको convert करना दूसरा decimal दे दे और बोल दे octal convert करना और तीसरा decimal दे दे और बोल दे hexa decimal convert करना ये तीन conversion यहां से हो सकता चौथा conversion binary दे दे और बोल दे decimal convert करना octal दे और बोल दे decimal convert करना hexa decimal दे और बोल दे decimal convert करना ये 6 conversion हो गया सातवा कन्वर्सन है बाइनरी दे बोल दे उक्तल को में कन्वर्ट कीजिए उक्तल दे बोल दे बाइनरी में कन्वर्ट कीजिए बाइनरी दे बोल दे हेक्सा में कीजिए हेक्सा दे बोल दे बाइनरी में कर दीजिए उक्तल है बोलेगा हेक्सा में कीजिए हेक्सा है बोलेग आक्टल में कीजिए यानि यह टोटल यदि आप काउंट कीजिएगा तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, टोटल बारा कनवर्सन, बारा कनवर्सन नंबर सिस्टम में आपको पढ़ने हैं और यह बारा कनवर्सन से एक सवाल रहता है और यह बारा कनवर्सन कैसे होगा, आसानी से हो जाएगा, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट माकरी समय में नहीं बताएंगे, चीजों को आसान करके बता देंगे, तो यह बारा कनवर्सन हम लोग कैसे करेंगे, इसको हम लोग देखते हैं, फटा फट, तो देखे, सबसे पह इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले तीन कनवर्सन हम एक साथ चलेंगे, यदि डेसिमल से बाइनरी बोल दे, यदि डेसिमल से अक्टल बोल दे, और यदि डेसिमल से हेकसा बोल दे, तो कैसे कनवर्ट करेंगे, सबी बच्चे देखेंगे, याद रखेगा, यह बीडियो जो एकदम बिगनर के लिए है, जो बच्चे पढ़हे नहीं हुआ, यहां से सीख जाएंगे, और जो थोड़ा यदि डेसिमल नंबर यदि दे दे, और डेसिमल से बोल दे, बाइनरी में, आपको डिवाइड करने है, टू से, डेसिमल से अक्टल में जाना, डिवाइड करने एट से, और डेसिमल को हेकसा में करना, डिवाइड करना, सिक्स्टीन से, और भी कोई नंबर सिस्टम, कोई औ पर कर दे एनी रेडिक्स यह स्टेंडर्ड नंबर तो नहीं है बट यदि कोई और भी रेडिक्स में जैसे दो है आठ है सोला है वह इसे हो सकता है सेप्टल नंबर साथ मतलब जिसका बेस साथ हो जहां जीरो से छे तक डिफाइंड हो उस वह इस नंबर को यदि रहे तो आप यहां पर एनी रेडिक्स आर लिख लीजिए इसको डिफाइड कर दीजिए आर से सिंपल है कि यदि हम एक ही इतने सारी कनवर्सन को हम सिर्फ एक सिंगल लाइन में पढ़ सकते हैं डेसिमल को हम लोग एनी रेडिक्स में चेंज कर सकते हैं और वो एनी रेडिक्स में तो यह बस एक important decimal to any radix सिर्फ एक line आपको याद रखने decimal to any radix तो आपको divide करना है सामने वाले base से समझ गए? तो इतना याद ना रखे तो बस इतना याद रखे कि decimal को यदि any radix में convert करना any radix मतलब कि cv base, radix मतलब base होता है आपकी cv base में जा रहा है सवाल लेते हैं कि कैसे बनेगा? हाँ, तो हम लोग देख रहे थे कि decimal to any radix, ठीक है? मतलब decimal to binary, octal, hexa और any radix, कोई भी radix हो तो उसको कैसे change करते हैं? अब आते इस पे कुछ problem करते हैं जो सवाल में, यदि question direct पूज़ दे आपको, फिर देखेंगे हम लोग fraction पार्ट को, यदि direct फूज़ दे कि decimal number मानके चलिए 72 है ठीक है, 72 यह decimal number है, और इसको बोल दे कितना बड़ा से बड़ा number हो आपको वही process करना, तो 72 को कोई भी radix है, यानि हमको पहले बताए, जिस भी radix में जाना है, उससे divide करना यानि कि any radix R, तो R से divide करना है, तो just मानले हमको binary करना, तो इसमें 2 से divide करेंगे, यदि octal में जाना, तो 8 से divide करेंगे और hexadecimal में जाना, तो 16 से divide करेंगे, यदि septal में जाना, जिसके base 7 हो तो 7 से divide करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग सिखते कि यह 72 with base 10 जो है, इसको हम लोग binary में कैसे convert करेंगे, divide तो 2 से करेंगे, बट करेंगे कैसे, उसको देखेंगे, तो यह 72 नंबर है, इसको 2 से इस तरह divide करेंगे, 36, यहां पर आपका क्या बचा remainder? 0 बचा, फिर further 2 से करेंगे, क्या बचा remainder? 0 बचा, फिर further 2 से करेंगे, क्या बचा remainder? 1 बचा, फिर further 2 से करेंगे, क्या बचा? तो 0 बचा, फिर 2 से divide करेंगे, and this becomes 0, मतलब हम लोग को divide का process करना है, 2 से divide तो करना है, लेकिन कब तब तक करना है, जब तक remainder 2 से कम ना आ जाए, और इसको हम लोग लिखते हैं, इसे, नीचे से उपर, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, this is your binary equivalent of this decimal number, इसको हम लोग ये representation, it means कि it is a binary representation of this decimal number, इस digit, जो digit को हम लोग काते है, MSD, most significant digit, या most significant bit, और इसको काते है, LSB, least significant bit, और least significant digit, तो ये जो question है, ये left most, this is called most significant digit, ये 2019 में ये सवाल आप से पूछा गया था, चलिए, यदि यही 72 decimal number रहता और इसको बोल देता कि आप octal में convert किजिए, तो कैसे करते हैं, हम process सब में सेम है, सर जब decimal to binary जाना था, तो 2 से divide किए, तो decimal to octal जाना है, तो किस से divide करना, 8 से करना, और तब तक करना, जब तक remainder 8 से कम ना आ जाए, इट मिन्स 8, 9 टाइमस में यह 72 हो जाएगा, तो remainder 0 बच जाएगा, फिर आप 8 से दो, 1, and this becomes rest 1, इट मिन्स यदि आप यहां से यहां फिर जो लिखेंगे, नीचे से उपर इसमें भी लिखेंगे, 110, this is your octal equivalent of this decimal number, यदि यही decimal number को आपको बोल दे कि सर हेक्सा decimal निकालिए, तो कैसे निकालेंगे, तो अबर जो divide होगा, वो 16 से होगा, और 16 से और कब तक होगा, जब तक remainder, आपका 16 से कम ना आ जाए, तो यह हो जाएगा, 4 times 6, 4, 64, and यहां पे जो बचेगा, यह बचेगा आपका 8, तो 64 and 8, 72, और यहां फिर लिखेंगे, हम 4, 8, this is your hexadecimal equivalent of this decimal number, यदि आपको कोई और रेडिक्स बोल दे, बोल दे कि 72 है, इसको आप सेप्टल में, मतलब को ऐसा number system, जिसका base 7 हो, उसमें कीजिए, तो no problem, 72 को आपको divide करना 7 से, 10 times remains 2, and 7 से, 1 times remains 3, 1, 3, 2, this is your septal equivalent of this decimal number, तो आपने अब भी जाना, कि यदि मेरा decimal number हो, तो आपको किसी भी रेडिक्स में चाहे, वो binary base 2 में जाना हो, तो 2 से करेंगे, base 8 में जाना हो, तो 8 से divide करेंगे, base 16 में जाना हो, तो 16 से करेंगे, और कोई भी base में जाना हो, तो उस base से divide करेंगे, और तब तक करेंगे, जब तक remainder जो है मेरा, वो particular base से कमना आजाए, binary में 2 से कमना आजाए, octal में 8 से कमना आजाए, hexadecimal में 16 से कमना आजाए, और any perceptal में 7 से कमना आजाए, तब तक हम लोग करेंगे और नीचे से उपर लिखेंगे यह था कि यदि आपको direct सवाल पूछ दिया कि मतलब integer रहा तो आप अराम से इसके त्रू बना लेंगे लेकिन सवाल cable integer से नहीं पूछता कभी-कभी आप बहुत खुश किसमत रहें तो आपको integer से सवाल direct पूछ देगा यहाँ पर integer plus fraction यह सवाल भी पूछता है तो हम लोग देखते हैं one by one अभी आगे 10-15 minute, 20 minute का जो लेक्चर होगा यह इतना यदि आप number system का class देख लेते हैं तो I hope कि फिर आपको इसमें कोई भी number system conversion में एक भी सवाल आपका नई चूटेगा तो हम लोग decimal to any redix लेके चल रहे हैं चलिए, तो question यदि ऐसा पूछ दे कि 72.6 देखे, यह हो गया integer part और यह हो गया fraction part तो इसका कैसे करेंगे इस पे हम लोग discuss करेंगे क्योंकि problem जो पूछेगा यह इसी तरह से पूछेगा उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग यदि यहां लेके चले थे चार standard number तो decimal to binary हमने सीखा decimal to octal हमने सीखा decimal to hexadecimal हमने सीखा यह तीन conversion हमने सीखा और further तीन conversion हम सीख लेते हैं उसके बाद फिर सीखेंगे कि इस तरह के number को हम लोग कैसे convert करते हैं तो अब just हम reverse आएंगे कि कोई भी radix में number हो उससे हम decimal में कैसे आएंगे यानि any radix r हो तो उससे हम decimal में कैसे आएंगे तो यह radix r base 2 भी हो सकता base 8 भी हो सकता, base 16 भी हो सकता तो जब आप binary से decimal में आओगे ना तो चुकि जब decimal से binary गए थे तो 2 से divide किये थे तो binary से जब decimal में आएंगे तो वही 2 से multiply करेंगे बस multiplication का तरीका जान लेंग कैसे करेंगे octal से यदि decimal में जाएंगे ना तो 8 से multiply करेंगे और hexadecimal to decimal आएंगे तो 16 से multiply करेंगे similar way में any radix में जाएंगे और मतलब इसको one line यदि ये पूरे समुचे diagram को one line लिखे तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है कि decimal to any radix यानि किसी भी base में जाना हो यदि हमको तो यहां से यहां जाना हो तो divide करेंगे r से जो भी base में जाना हो और इधर से any radix decimal में आना हो तो multiply करेंगे r से तो चली अब हम लोग देखते हैं कि sir हमारा जो result आया था one zero zero one zero zero ये binary number है इसको हम decimal में कैसे convert करेंगे तो हमने बताया कि आपको two से multiply करना है परते एक digit में देखिए two और power कहां से शुरू करना two to the power zero से two to the power zero into zero बीच में plus दीजिए two to the power zero into zero two to the power one into one plus two to the power two into zero plus two to the power three into zero plus two to the power four into zero plus two to the power five into one देखिए ये थापका zero sorry ये zero हो गया ये zero के बाद one होगा one के बाद two two के बाद three three के बाद four four के बाद five and five के बाद six यह seven bit है ठीक है यह साही सुरू करना है यह जो भी base रहेगा ये zero से सुरू करते है और up to up to बढ़ते जाते है चली ये तो zero है zero है ये zero हो गया two to the power two it means four हो गया four ये zero हो गया ये zero हो गया ये zero हो गया ये zero two to the power six ये होता है 60 two to the power five बद ये 64 ठीक है ये हो गया 64 तो 64 and four 68 ये क्या हो गया 68 this is your decimal equivalent of this binary number ठीक है ये decimal equivalent हो गया ये binary number system का तो हम लोग अब देखते हैं इसके बाद कि sir यदि octal number हो तो उसको decimal में कैसे convert करेंगे यदि three four को ये octal number है तो इसको भी same process जैसे यहाँ पे हम लोग process follow कि कि यहाँ पे इधर से इधर आने के लिए टू से multiply किये तो octal to a decimal जाने के लिए 8 से multiply करेंगे 8 to the power 0 into 4 and plus 8 to the power 1 into 3 this become 24 and 8 to the power 0 it means 1 and 1 into 4 4 this becomes 28 this is your decimal equivalent sir यदि hexadecimal number हो just suppose जैसे 1a यदि ये number ले ले तो 1 is stands for 1 and a is stands for 10 ठीक है तो ये यदि number हो तो इसको यदि हमको decimal में करना है process same है ये 16 है यहाँ जब 8 से हम लोग multiply कर रहे है तो यहाँ 16 से करेंगे 16 to the power 0 into 10 and plus 16 to the power 1 into 1 this becomes 16 and this 16 to the power 0 becomes 1 and 10 तो this becomes 10 तो 16 plus 10 and this is equal to this is equal to 26 तो 26 तो ये मेरा हो गया decimal equivalent ये decimal equivalent हो गया मेरा इस hexadishmal number system का तो अभी हमने जाना कि total 6 conversion हमने अभी सीखा कि यदि decimal में number हो तो उसको binary में कैसे convert करेंगे decimal है उसको octal में कैसे करेंगे decimal है उसको hexad Bennец में कैसे convert करेंगे और repeat process कैसे जाएंगे ठीक है यहां तक में सर कोई problem नहीं है कोई समस्या नहीं है अब जो सवाल जैसे पूछे हैं जैसा problem दिया हमने आपको important question उस पे आते हैं कि इस पे based जो question था important question वो किस तरह से था हाँ video short में पढ़ाया जा रहा है कि जल्दी जल्दी आपकी खतम हो तो बहुत चीज़े ऐसी होती है कि धीरे धीरे बहुत ज़्यादा समझाता है लेकिन चुकि यह last hour है तो इसमें हम लोग उसी के accordingly चलेंगे चली अब आते हैं सबसे पहले जो सवाल है हाँ पहले decimal point वाला दे decimal number and इसी को convert करने आपको बोला गया है इसी को convert करने बोला गया है binary में इसी को convert करने बोला गया है octal में और इसी को convert करने बोला गया है hexadecimal number में तो देखें यह जो integer part है उसके लिए same process होता है integer part के लिए decimal to binary भी same है decimal to octal भी same है decimal to hexadecimal यानि 74 को यदि हमको binary में convert करना है तो 2 से divide करना होगा I think यहाँ पे 37 होगा previous जो हमने किया था side 74 यहाँ पे हमने 36 कर दिया है वहाँ पे आप लोग सुधार देंगे this is 37 तो this becomes 0 2 से फिर करेंगे this is 18 becomes 1 2 से फिर करेंगे 9 times करेंगे 0 2 से फिर करेंगे 4 times करेंगे this becomes 1 2 से फिर करेंगे this becomes 0 2 से फिर करेंगे 1 this becomes 0 यानी 1 0 0 1 0 1 0 this is your binary equivalent इस से previously यदि हम 74 लिये होंगे I think यदि याद नहीं मुझे यदि लिये थे 74 तो उसको सुधार लिजेगा 72 था तो सही था यह था binary integer part का इसके बाद हम लोग point डाल देते इसके बाद ये point 25 को कैसे हम लोग convert करते हैं उस पे आते हैं ठीक है यदि decimal to हम कोई भी fractions में जाते हैं तो कैसे जाते हैं उस पे आते हैं इसके लिए हम regular multiplication जाते हैं fraction part के लिए याद रखेगा यहाँ पे हम phrase यहाँ लिख देते हैं fraction part के लिए यदि यही fraction देखेगा यह fraction यदि हम इस decimal में fraction है और इसको binary में convert करना तो one line में कैसे करेंगे उसको हम लोग समझते हैं 0.25 है यहाँ तक integer part में हम divide करते हैं और fraction part के लिए successive multiplication मतलब multiply करेंगे हम 0.25 को किस से multiply करेंगे 2 से मेरा result क्या आएगा 0.5 इसका integer part को हम लोग यहाँ लिखेंगे और इसका fraction part जो है इसका integer part को यहाँ लिखेंगे और इसका जो fraction part है उसको फिर से slide करके नीचे लिखेंगे 0.5 into 2 this becomes 1 अब देखें 1.0 यानि कि आपका यहाँ पे खतम हो गया यानि कि 0 and 1 यहाँ पे हम उपर से नीचे लिखते हैं याद रहें कि integer part को हम लोग नीचे से उपर लिखे थे और fraction part को हम क्या करते हैं उपर से नीचे लिखते हैं यानि 0.01 यदि यही decimal number system को आपको बोल दे octal में convert कीजिए तो क्या करेंगे तो हमने बताया कि decimal integer part का जो fractions हम लोग करेंगे वो same करेंगे यानि 74 को यदि हमको octal में convert करना तो 8 से divide करना होगा और 8 से divide कुछ इस तरह से होगा 98072 he becomes 8 and further 8 से करेंगे 81011 यानि 112 this is your integer part of 74 in octal number system and जब यहाँ पे फिर आजाएंगे fractions की तो यहाँ पे जैसे 2 से यहाँ 8 से divide किये हैं तो यहाँ पे fraction part को किस से multiply करेंगे 8 से multiply करेंगे यह देखे यदि आप इसको 8 से multiply किजिएगा तो यह आपका बन जाएगा 2 देखिया और 2 आपका defined है 25 into 2 2 यानि कि 2.0 यानि इसका fraction part तो 0 ही बचा फिर फर्दर रुख जाएगा यानि 1.112.2 this is your octal equivalent of this decimal number यदि यही decimal number system दे दे और बोल दे hexadecimal number में convert किजिए तो कैसे करेंगे उस पे आते हैं हमने बताया integer part में कोई छिड़ छड़ने process सेम रहेगा 74 16 4 time में 64 and becomes 10 या देखिए 10 बच गिया आपका यानि कि 4A 10 को हम लोग hexadecimal में A में लिखते हैं ठीक है उसके बाद यहाँ पे जो 0.25 आया यह था आपका 0.25 इसको हम लोग क्या करेंगे अबर 16 से करेंगे 16 से करेंगे तो जब आप 16 से इसको करेंगे तो आपके पास answer आजाएगा 4 और फिर आपका rest कतम हो जाए यानि 4A.4 This is your hexadecimal equivalent of this decimal number system चले तो अभी हमने 3 conversion को completely सीखा कि यदि decimal में cable integer रहेगा तो उसको binary में कैसे convert करेंगे decimal में cable integer रहेगा तो उसको कैसे octal में convert करेंगे और decimal में cable integer रहेगा तो उसको hexadecimal में कैसे convert करेंगे साथ साथ हमने सीखा कि यदि decimal में integer और fraction दोनों रहेगा तो उसको हम binary में कैसे convert करेंगे decimal में integer और fraction दोनों रहेगा उसको octal में कैसे convert करेंगे decimal में integer और fraction दोनों रहेगा उसको hexadecimal में कैसे convert करेंगे ये तीन complete conversion हमने सीख लिया है इसके बाद हम लोग आएंगे important question में पहले और तीन complete conversion सीखते हैं और फिर फर्दर आएंगे हम important question में Now, अब आते हैं अब हम लोग आते हैं ये हमने सीखा अब आते हैं कि यदि मेरा इस side का part integer और fraction इस side का part भी मेरा fraction में हो जैसे मान के चलिए ये number है 1001010.01 ये कोई binary number है और इसको बोल दे decimal number में तो binary, simple binary रहेगा cable integer part का binary रहेगा point नहीं रहेगा तो हम लोग start कहां से कर रहे थे याद कीजिए हम लोग ऐसे कर रहे थे binary को decimal में लाने के लिए 2 to the power 0 into 0 देखे इसके लिए ये लिखते थे फिर plus 2 to the power 1 into 1 फिर plus 2 to the power 1 into 0 इस bit के लिए फिर plus लिखते थे 2 to the power 2 into 1 फिर plus 2 to the power 3 into 0 फिर plus 2 to the power 4 into 0 फिर plus 2 to the power 5 into 1 ये हम लोग 0 1, 2, 3, 4, 5, 6 0, 1 देखे या मिसिं हो गया 0 2 to the power 0 into 0 2 to the power 1 into 1 2 to the power 2 into 0 2 to the power 3 into 1 2 to the power 4 into 0 2 to the power 5 into 0 ये हम लोग लिखते इंटीजर पार्ट का तो यदि इसको हम लोग पहले कालकुलेट कर ले ये तो 0 हो गया, ये 0 हो गया, ये 2 हो गया ये 0 हो गया, ये 8 हो गया, 8 और 2, 10 हो गया और ये 2 to the power 5, 2 to the power 6 हो गया यानि कि 64, 64, 8 and 2, बाकी सब 0 हो गया, यानि कि यह हो गया 74, फिर point दे देंगे, अब देखें यहां पे, शुरू हमने यहां से क्या था 2 to the power 0, यहां से करेंगे 2 to the power minus 1 into 0, यहां पे, point के बाद, plus 2 to the power minus 2 into 1, so यह part 0 हो गया और यह हो गया 1 by 4, and 1 by 4 becomes 0.25, so 74.25, this is your decimal equivalent, तो so simple conversion here, तो यह भी complete हमने सिखा, कि यदि binary bit में cable, binary bit में रहे, तो उसको हम लोग कैसे convert करेंगे, और binary bit में भी यदि fraction रहेगा, तो उसको simply क्या करेंगे, इधर से 2 to the power 0 से इधर बढ़ते है, 2 to the power 0, 2 to the power 1, 2 to the power 2, 2 to the power 3, 2 to the power 4, 2 to the power 5, and 2 to the power 6, उसी तरह से इधर गटेंगे, 2 to the power minus 1, 2 to the power minus 2, 2 to the power minus 3, 2 to the power minus 4, and for the final calculation को लिख देंगे, चले, next है मेरा, कि यदि 1, 1, 1, 2.2, this is your octal number, यदि इस तरह से fraction में octal number रहेगा, तो कैसे convert करेंगे सर्फ, so simple है, to 8 to the power 0 into 2, ये तो हम लोग integer part के लिए करते थे, 8 to the power 1 into 1, and 8 to the power 2 into 1, ये integer part के लिए करते थे, तो plus यहाँ पे करते, 8 to the power minus 1 into 2, चले, ये हो गया minus 1 into 2, यानि कि आप यहाँ पे देखोगे, this becomes 64, this becomes 8, this becomes 1 into 2, this becomes 2, and this becomes 2 by 8, यानि कि 1 by 4, चले, 64, 74, and plus 0.25, this becomes 74.25, चले, यहाँ तक सर, चीज़ें clear हो गई, तो यही चीज़ यदि hexadecimal number system में रहे, और fraction में रहे, just suppose यह hexadecimal हम लेते है, 4a.4, 4a.4, यहाँ भी कुछ नहीं करना है sir, so simply, integer पार्ट यह है, यहाँ 16 to the power 0 into a, plus 16 to the power 1 into 4, and यहाँ पे plus 16 to the power minus 1, point के बाद है, इसलिए minus 1, 4, तो this becomes 64, and plus this becomes a, 16 to the power 0 क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, and plus 4 by 16, and this becomes 1 by 4, and this becomes 10, यहाँ 74 plus 0.25, यहाँ 74.25, this is your decimal equivalent, यहाँ आभी तक हमने जो सीखा, यह total check conversion completely हमने जाना, कि sir, यदि decimal में रहेगा, तो उसको binary में, binary में रहेगा, तो decimal में decimal रहेगा, octal में octal रहेगा, उसको decimal में decimal रहेगा, उसको hexa decimal में hexa decimal रहेगा, उसको decimal में कैसे convert करेंगे, चलिए अब रही बात कि sir binary to octal कैसे करेंगे octal to binary कैसे करेंगे octal to hexa कैसे करेंगे hexa to octal कैसे करेंगे तो ये total 6 conversion हम सीख लिए 6 conversion के बाद total 6 conversion और तुरत जल्दी में सीख जाते हैं और उसके बाद जो important questions है और सारे conversion के सारे सवाल आपसे बन जाएंगे बस patience रखिए और मेरे साथ पढ़ते जाएंगे note करते जाएंगे copy में आखरी hour भी है तो note करते जाएंगे ठीक है आपको फाइदा मिलेगा चलिए तो अब आते हम सबसे पहले देखिए आपको binary to octal, octal to hexa जाने के लिए जब आप class करते हैं तो बहुत detail में जाते हैं पहले 3 bit binary में जाते हैं फिर 4 bit binary में जाते हैं अभी चुकी वक्त कम है इसलिए बहुत ही concise way में हम समझेंगे चीज़ों आपको थोड़ा बहुत remind बस याद रखना है जैसे अभी हमने बताया इस पूरे graph के बारे में एक ही चीज़ हमने आपको बताया कि decimal to any redix मतलब आपको decimal से किसी भ d base में जाना हो r base में जाना हो तो इधर से इधर जाना है तो r से divide करना और तब तक करना जब तक remainder r से कम ना आ जाए और any redix से डेशमल में जाना हो तो इधर से इधर जाना तो R से multiply करना और R से किस तरह से multiply करना परते एक bit में यह हमने बता दिया बस इस concept को याद रखेगा आप किसी भी number system में change कर सकते हैं चली अब हम आते हैं इसको जानने से पहले मतलब binary से octal और binary से hexa जाने से पहले एक छोटा सा चीज हम जानेंगे और वो है 8421 यदि हमारा पुराना वीडियो था कोई देखे होंगे तो बहुत आसानी से समझ जाएंगे simple 8421 के help से हम लोग चुकि अभी हम details में नहीं जाएंगे simple 8421 के हिसाब से हम लोग 0 से लेके 15 तक कैसे लिख देंगे उसको जानेंगे ठीक है देखे यदि 3 बिट का चाहिए तो हमको 421 यानि 3 बिट binary चाहिए तो 421 ही काफी है लेकिन 4 बिट चाहिए तो 8421 चली तो 4 बिट में हम लोग जो numbers को define करते हैं वो कहां से कहां तक करते हैं वो होता n is equal to 2 to the power n minus 1 ठीक ब्याद रखेगा यानि कि यदि 3 बिट में नंबर लिखाना है तो ये n हो गया 2 to the power 3 minus 1 यानि 7 यानि 0 से 7 तक number decimal number को define करने के लिए हम लोग 0 से 7 तक 3 बिट में define कर सकते हैं वायल जब यहां पे 2 to the power 4 minus 1 हो गया it means 15 यानि कि numbers of bit यदि 4 होंगे तो 4 bit के combination से हम 0 से 15 तक decimal number को represent कर सकते हैं समझ गया यानि कि 7 के बाद 8 9 10 11 को represent करने के लिए हमको minimum कितना चाहिए 4 bit का requirement है तो फिलहाल यह तो जान रहे हैं तो यह 4 bit हम लेके चलते हैं simple 0 से 15 तक तो आपको कोई भी number यदि आप बोलेंगे देखे तुरत में binary कर से change होगा जैसे मानके चलते हम 12 हमको चाहिए ठीक है तो सब से बढ़ा से लेके चलेंगे 12 के लिए 8 चाहिए होगा बिलकुल चाहिए होगा जो चाहिए होगा उसको 1 किजिएगा चार चाहिए होगा, बिल्कुल चाहिए होगा, आट और चार बारा हो गया, यह दो नहीं चाहिए, वन नहीं चाहिए, वन नहीं चाहिए, वन वन जीरो जीरो, यह हो गया binary equivalent कि इसका बारा का, आप चेक करके देख लो, यदि आप ऐसे करोगे, six times, this becomes zero, two, three, this becomes one, sorry, zero, and two, one, one, this becomes one, one, zero, zero, यानि कि हम directly four bit को लिख रहे हैं, zeros लेके 15 तक, ऐसा calculation करने का जरूरत नहीं है हमें, ठीक है, चलिए, यदि 9 को लिखना है, तो eight चाहिए, बिल्कुल चाहिए, हमने बोला कि बड़ा से चलिएगा, चार चाहिए, नहीं चाहिए, दो चाहिए, नहीं चाहिए, एक चाहिए, आठ और एक नौ होता है, यह आपका binary चार बिट में हो गया, ठीक है, चलिए, हमको साथ चाहिए, तो साथ के लिए हमको चार बिट चाहिए ही नहीं, साथ के लिए हमको कितना बिट चाहिए, तीन बिट चाहिए, तो उसके लिए क्या लिख देंगे, one, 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 देख चार दो छे और एक साथ, आई होप आप इतना चीज समझ गए होंगे, ठीक है, तो इन चीजों को पकड़के, मतलब क्या है, कि यदि आपको चार बिट बाइनरी लिखने थे, तो समझ गए, कि कैसे लिखेंगे, यदि ये 8, 4, 2, 1 के वल याद है, तो, यदि कोई बोल दे बस हो गया मेरा काम, 1010, यही है बाइनरी आपका, किसका, 10 का बाइनरी है, आप चेक कर लेना, सर 9 चाहिए, तो 8 चाहिए, बिलकुल चाहिए, 4 चाहिए, नहीं चाहिए, 2 चाहिए, नहीं चाहिए, 8 और 1 चाहिए, यह दोनों नहीं चाहिए, 1001, this is your बाइनरी, चलिए, यहा से 15 के लिए कितना 4 bit में represent करेंगे तो octal देखे अब आते हैं binary to octal में ठीक है एकदम simple one में बे में आएंगे binary to octal ठीक तो कितना बड़ा से बड़ा यदि binary हो तो उसको octal में कैसे convert करेंगे उस पे हम लोग आ रहा है जैसे 1100110011 यदि ये binary number है और इसका octal conversion बोल दे तो octal चुकि कितने number 0 से 7 तक defined है यानि octal जो है वो 3 bit में आप define कर सकते हैं octal को तो चलिए यदि कोई भी बड़ा से बड़ा binary number हो तो यदि उसको बोल दे octal number में convert कर दे तो rules कहता है कि आप LSB से 3 bit का group बनाएए इधर से 1,2,3 फिर इधर से 1,2,3 फिर इधर से 1,2,3 और यहां पे देखे कुछ नहीं है तो 0,0 मान लीजिए चलिए अब देखे आपको हम बताएं 4,2,1 का formula यहां चलेगा 8,4,2,1 देखे तीन bit के लिए 4,2,1 चाहिए तो यदि इसको देखेगा तो 4 है इसमें तो नहीं है सर 2 है सर 1 है सर 1 है सर तो 2 और 1,3 सर यह 4 है सर और 2 है कितना होगे अच्छे होगे यह सर केबल 4 है सर और यह केबल 1 है यानि 1463 is the octal equivalent of this binary number सर binary to octal हो गया Now similar way में यदि आपको कोई octal number दे दे और गोल दे उसका binary conversion की जैसे यही octal number है तो rules कहता है कि परतेक octal number यहां देखे 4 octal number है पहला octal number एक, दूसरा 4, तीसरा 6 और चौथा 3 तो यह परतेक octal number को आप 3-3 bit में लिखिए तो देखे 3 को लिखना है तो चार चाहिए नहीं चाहिए सर, दो चाहिए चाहिए, एक चाहिए चाहिए सर, यहाँ पे छे है, चार चाहिए चाहिए सर, दो चाहिए चाहिए सर, और कुछ नहीं चाहिए, यहाँ चाहिए, यहाँ चाहिए सर, दो एक नहीं चाहिए, यहाँ पे सर 001, this is your binary equivalent of this octal number, चेक क तो आभी हमने सीखा कि सर्फ binary से octal कैसे convert करेंगे और octal से binary कैसे convert करेंगे similar way में हम लोग सीखते चले कि सर्फ binary नंबर दिया हूआ है तो उसको hexa में कैसे convert करेंगे और hexa दिया हुआ है उसको binary में कैसे convert करेंगे तो देखे यदि यही नंबर देदे कोई भी बड़ा सा 101100110 यह कोई binary नंबर है और इसको बोल देश की hexa में convert किजिए तो देखे binary से octal में जब जाते हैं तो 3 bit का group बनाते हैं स्वी से और binary से hexa में जाते हैं तो 4 bit का group बनाते हैं याद रखेगा एक दो तीन और चार एक दो तीन और चार बस खतम और यहां कुछ नहीं है तो एक दो तीन चार कर दीजिए चली इसको हम लोग इस formula पर लेके चलेंगे 8 4 2 1 में इसको हम लोग 4 2 1 एक पर चले थे और यह क्या है 8 4 2 क्या नहीं है सर 4 और 2 कितना हो गया 6 यहां सर 4 और 2 कितना हो गया 6 और यहां कितना हो गया सर 6 तो 1 6 6 this is your hexa decimal equivalent of this binary तो सर binary to hexa हमने सीख लिया सर hexa to binary कैसे करेंगे तो similar जैसे यहां पर octal to hexa किये थे कि each octal number को क्या किये थे 3 bit binary में convert किये थे यहां पर each hexa number को क्या करेंगे 4 bit binary में करेंगे तो 4 bit लिखने के लिए देखे 6 को लिखना है तो 8 चाहिए सर नहीं चाहिए सर 4 चाहिए sir चाहिए sir 2 चाहिए sir चाहिए 4 अर्दू 6 होता है sir खतम यहां भी sir 8 नहीं चाहिए 4 चाहिए दो चाहिए खतम यह हो गया और इसके लिए sir 1 चाहिए और बागी कुछ नहीं चाहिए यह देखे यह आपका जो binary हो गया this is this hexadecimal का binary हो गया तो śr हमने सीखा कि binary से octal कैसे convert करेंगे? octal से binary कैसे convert करेंगे? binary से hexadecimal कैसे convert करेंगे? hexadecimal से binary कैसे convert करेंगे? अब थोड़ा हम लोग सीख लेते हैं कि यदि इसके बाद भी decimal number decimal points हो मतलब कहने का मतलब है कि आपके पास यदि binary कुछ इस फॉर्म में दे दे 110, 11 .110 ठीक है और 11 ये देखिए 110 and 111 ये रहा तो क्या करेंगे ये binary number दे दिया ठीक है और ये binary से octal बोलेगा तब कई से करेंगे तो यहां से group बनाते LSB से देखिए 123 पॉइंट से पहले 123 और 11 ये कितना हो गया सर 3 हो गया और ये कितना हो गया सर 3 हो और यहां पर इधर से grouping करेंगे 110 ये कितना हो गया सर चार अर्दू 6 हो गया सर और ये 111 this becomes 6 यानि कि 33.67 ये हो गया सर मेरा octal equivalent of this number यानि fraction में यदि मेरा binary हो तो उसको हम कैसे लिखते है octal में ये हमने सीखा तो यदि fraction में octal हो तो इसको binary में कैसे लिखेंगे वो सीखते हैं तो हमने बताया कि जो integer part है उसमें each lsb से 3-3 bit में लिखते हैं 4 चाहिए सर नहीं चाहिए सर दू चाहिए सर चाहिए और एक चाहिए सर चाहिए यहां सर चाहिए सर नहीं चाहिए दो चाहिए एक चाहिए दिस इस त्री दिस इस त्री बीच में point दे देंगे यहां सर 6 है तो 6 को लिखते है 110 7 को सर 111 तो this is your binary equivalent of this octal number तो सर यह complete number का हम binary to octal भी सीख गए और octal to binary भी सीख गए similar way में यदि hexadecimal में भी fraction हो जैसे यहां पर point 110 110 रहे तो कैसे करेंगे सर तो सीधी सी बात है इधर इधर से 4 group बनाते थे point के बाद इधर से 4 group बनाएंगे यानि कि इधर में इधर से 4 group बनाते थे और point के बाद इधर से इधर 4 group बनाते जैसे यहाँ पर इधर से इधर grouping करते थे अप्वाइंट के बाद इधर से इधर करते थे चले तो यहाँ से आते 1101 यह 4 का group हो गया यानि कि 1101 यानि आठ है सर चार है सर, एक है सर 8, 4, 12 और 1, 13 13 को हम लोग define करते हैं चुकि 10 को define करते है A से, 11 को B से 2L को C से 13 को D से 14 को 13 को D से तो यहां क्या लिखेंगे D उसके बाद क्या है sir 1 0 तो बाद में 2 0 लगा देते है तो कितना हो गया यह 8 है sir तो this becomes 166.D8 this is your hexadecimal equivalent of this binary number अब sir यदि यही hexadecimal number रहेगा और यही hexadecimal number रहेगा और बोल देगा कि क्या खाते हैं आप इसको binary में change कीजिए तो कैसे करेंगे तो this is इसको 4 bit में लिखेंगे 0 0 0 1 इसको 4 bit में लिखेंगे 0 1 1 0 इसको 4 bit में लिखेंगे point D को लिखेंगे 1 1 0 sorry D this becomes 13 8 4 12 इसको 8 चाहिए सर जीरो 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 चलिए कोई दिक्कत नहीं this is your what this is your binary equivalent of this hexadational number system चलिए सर ये total हम लोग अभी तक जो सीखे conversion वो 10 conversion सीखे 10 के बाद फिर क्या है सर octal to hexa octal to hexa and hexa to octal तो octal to hexa और hexa to octal two step conversion है सर बहुत असान है octal को पहले आप hexa में convert कर लीजिए sorry octal को पहले आप binary में कर लीजिए simple हमने जानते हैं कोई भी octal number है उसको binary में convert करने के लिए each octal number को 3 bit में लिखते हैं अब आपके पास एक complete binary आया तो binary को आप hexa में कर लीजिए मतलब क्या कीजिएगा LSV से 4-4 bit का group बनाईएगा ये two step conversion है तो ये तो बहुत simple था सर और reverse ऐसा ही करते हैं hexa two octal में hexa पाले binary करते हैं और फिर octal में करते हैं ये था सर number system conversion I hope जल्दी जल्दी में आपको चीज़े समझ में आई होंगी अब इस पे based जो question पूछा गया है जो कि electrical fourth और EC fourth और triple E fourth के लिए अध्यन्द effort की और से जो important question दिया गया है उस important question को हम लोग discuss करते हैं और वो आईसा question है कि यदि आप उतना problem वो चार problem बनाते हैं तो करीब करीब conversion आपका complete हो जाएगा तो इतना पढ़ने के बाद number system conversion से आपका सवाल नहीं छूटेगा हम उमीद करते हैं चीजे आपको समझ आई होगी ठीक है तो देखिए question क्या है उस पे आते हैं हम लोग question हमने दिया था पहला question था convert the following ठीक है convert the following अब क्या conversion था उस पे आते हैं चलिए पहला conversion था ए में 11 sorry 10 1110 0.110 0.1 binary को हमको किसमे change करना था decimal में change करना है किसमे change करना है octal में change करना है और किसमे change करना है hexa decimal में change करना है sir ये question था आपका तो इसको यह देखिए ये binary number है इसको decimal में convert करना तो अभी हमने बताया जब भी number system हो confuse ना करे यहां पर एक तुरत से लिखे है decimal, binary, octal, hexa सर, हमको क्या conversion है सर, decimal को binary में करेंगे, two से divide करेंगे यहां से 8 से करते थे, यहां 16 से करते थे divide, यहां क्या सर, binary two decimal है तो यहां two से क्या करना पड़ेगा सर multiply करना पड़ेगा तो यहां सर, fraction part है, तो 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 इदर हमने लिख दिया बीच में अब यहां पर आगिया decimal point decimal point के लिए इदर से इदर लिखने के लिए हम लोग क्या करते है Sir 2to the power minus 1 करते 2to the power minus 1 into 1 plus 2to the power minus 2 into 1 plus 2to the power minus 3 into 0 plus 2to the power minus 4 into 1 यह हो गया Sir अब आते है Sir यह तो 0 हो गया ये कितना हो गया 32, ये कितना हो गया 8 हो गया, ये कितना हो गया 4 हो गया, ये कितना हो गया 2 हो गया, ये कितना जीरो, ये कितना हो गया सर, 0.5 हो गया सर, ये कितना हो गया सर, 0.25 हो गया सर, ये कितना हो गया सर, तो sir 0.1 कितना हो जाएगा 125 हो जाएगा I think यह कितना हो जाएगा sir तो 0.0625 I think यह होगा ठीक है तो आप इसको समूचे को जो जोड़ेंगे 32, 44, 44, 46.75 and I think 0.06 होगा 7, 625 यह आजाएगा आपका पूरा यानि कि 44, 46, 46, 46, 47, 5, plus 0.0625 यानि कि करीब करीब यह आजाएगा 7.625 ठीक है तो यहां तक आप जो है इसको कनवर्सन सीख लीजिएगा दूसरा क्या है यही बाइनरी नंबर को यदी आक्टल में करना तो प्रोसेस सेम था कि sir LSB से तीन तीन बीट का ग्रूप बनाना और सिंपल लिखना यानि कि यहां से एक दो तीन लिखेगा एक दो तीन लिखेगा यह पाच हो अपरीं जाइगा आध्यान के चाइनल को प्ले स्टोर से आप लोग डल्लोड किजए और study material section में जाएए वहाँ पर important question DTM का आपको मिल जाएगा और वहाँ से ये जो number system का 4 problem 5 problem दिया हुआ है इतना यदि आप बना लेते हैं या इतना lecture ही देख लेते हैं तो आपको अराम से number system conversion का सवाल नहीं छूटेगा तो next video में हम लोग देखेंगे इसके आगे का slot के आगे जो question क्या है इससे आपको question number one तो बन रहा है electrical बालों के लिए भी important है तो next हम लोग जो इसके lecture में देखेंगे वो theorem देखेंगे कि theorem से क्या सवाल था और उसका solution कैसे होगा पाच लेक्चर यदि आप हमारे साथ बने रहते हैं तो हम उमीद करते हैं कि आप at least pass कर जाएगा और पाच लेक्चर यदि आप पूरे ढ़ंग से मेहनत करते हैं पाच गंटे साथ गंटे हमारे साथ पूरे तीन दिन में तो उमीद करते हैं कि आप असानी से pass कीजिएगा अच्छे नंबर से पास कीजिएगा चलिए तब तक के लिए धन्यवाद जो इस चाइनल को अभी जो वीडियो जा रहा है ये कोई वीडियो देख के अपने पास नहीं रखिएगा ये रिक्वेस्ट है इस वार जो इग्जामनेशन है पहली बार आप लोग देख रहे बहुत बच्चा परिसान है काफी फोन्स हमारे पास आएं कि सर इंपोर्टेंट कोश्चन्स के लिए और सब को पहुचा पाना भी संभव नहीं है तो आप अपने अस्तर से जितना हो सके वीडियो जो है फोर्थ समेस्टर इसी डवली और ट्रिपली वालों को सेर करें जिससे की वो एक्जाम में हैटलिस्ट पास हो सके ठीक है एक आइडिया लग सके पहली बार चलिए धन्यवाद फिर मिलेंगे दो से डिवाइड करेंगे और इस बिकम्स जीरो मतलब हम लोग को जो डिवाइड का प्रोसेस करना है टू से डिवाइड दो करना लेकिन कब तब तक करना है जब तक रिमेंडर दो से कम ना आ जाए और इसको हम लोग लिखते हैं इसे नीचे से उपर 1 0 0 1 0 0 0 इस यह बाइनरी equivalent of this decimal number इसको हम लोग यह representation, it means कि it is a binary representation of this decimal number इस जो digit को हम लोग काते है MSD, most significant digit या most significant bit और इसको काते है LSB, least significant bit or least significant digit तो यह जो question है यह leftmost this is called most significant digit यह 2019 में यह सवाल आपसे पूछा गया था चलिए, यदि यही 72 decimal number रहता और इसको बोल देता कि आप octal में convert किजिए तो कई से करते हैं हम process सब में सेम है सर जब decimal to binary जाना था तो 2 से divide किए तो decimal to octal जाना है तो किस से divide करना 8 से करना और तब तक करना जब तक remainder 8 से कमना आ जाए इट मिन्स आट 9 टाइम्स में यह 72 हो जाएगा तो remainder 0 बच जाएगा फिर आप 8 से दो 1 and this becomes rest 1 इट मिन्स यदि आप यहां से यहां फिर जो लिखेंगे नीचे से उपर इसमें भी लिखेंगे 110 this is your octal equivalent of this decimal number यदि यही decimal number को आपको बोल दे कि सर हेक्सा decimal निकालिए तो कैसे निकालेंगे तो अबर जो divide होगा वो 16 से होगा और 16 से और कब तक होगा जब तक remainder आपका 16 से कम ना आ जाए तो यह हो जाएगा 4 times 64 64 and यहाँ पे जो बचेगा यह बचेगा आपका 8 तो 64 and 72 और यहाँ फिर लिखेंगे हम 4, 8 this is your hexadecimal equivalent of this decimal number यदि आपको कोई और रेडिक्स बोल दे 72 है इसको आप सेप्टल में मतलब को ऐसा number system जिसका बेस साथ हो उसमें कीजिए तो no problem 72 को आपको डिवाइड करना 7 से 10 times remains 2 and 7 से 1 times remains 3 1, 3, 2 this is your septal equivalent of this decimal number तो आपने अभी में जाना हो तो 16 से करेंगे और कोई भी बेस में जाना हो तो उस बेस से डिवाइड करेंगे और तब तक करेंगे जब तक remainder जो है मेरा वो particular base से कम ना जाए, binary में 2 से कम ना जाए, octal में 8 से कम ना जाए, hexadecimal में 16 से कम ना जाए और एनिन conceptual में 7 से कम ना आ जाए तब तक हम लोग करेंगे और नीचे से उपर लिखेंगे ये था कि यदि आपको direct सवाल पूछ दिया कि मतलब integer रहा तो आप अराम से इसके तुरू बना लेंगे लेकिन सवाल केबल integer से नहीं पूछता कभी-कभी आप बहुत खुसकिस्मत रहें तो आपको integer से सवाल direct पूछ देगा यहाँ पर integer plus fraction यह सवाल भी पूछता है तो हम लोग देखते हैं one by one अभी आगे 10-15 minute, 20 minute का जो lecture होगा यह इतना यदि आप number system का class देख लेते हैं तो I hope कि फिर आपको इसमें कोई भी number system conversion में एक भी सवाल आपका नई चूटेगा तो हम लोग decimal to any redix लेके चल रहे हैं चलिए तो question यदि ऐसा पूछ दे कि 72.6 देखे यह हो गया integer part और यह हो गया fraction part तो इसका कैसे करेंगे इस पे हम लोग discuss करेंगे क्योंकि problem जो पूछेगा यह इस पूछेगा उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग यदि यहां लेके चले थे चार standard number तो decimal to binary हमने सीखा, decimal to octal हमने सीखा, decimal to hexadecimal हमने सीखा, यह तीन conversion हमने सीखा और further तीन conversion हम सीख लेते हैं उसके बाद फिर सीखेंगे कि इस तरह के number को हम लोग कैसे convert करते हैं त yeni redix और हो, तो उससे हम decimal में कैसे आयेंगे, तो ये redix r, इस BES 2 भी हो सकता, BES 8 भी हो सकता, BES 16 भी हो सकता, और कोई भी हो सकता, तो जब आप binary से decimal में आवगे ना, तो चुकी जब decimal से binary गए थे, तो 2 से divide किये थे, तो binary से जब decimal में आये तो वही 2 से multiply करेंगे, बस multiplication का तरीका जान लेंग कैसे करेंगे octal से यदि decimal में जाएंगे न तो 8 से multiply करेंगे और hexadecimal to decimal आएंगे न तो 16 से multiply करेंगे similar way में any radix में जाएंगे और मतलब इसको one line यदि यदि ये पूरे समुचे diagram को ये one line लिखे तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है कि decimal to any radix यानि किसी भी base में जाना हो यदि हमको तो यहां से यहां जाना हो तो divide करेंगे r से जो भी base में जाना हो और इधर से any radix से decimal में आना हो तो multiply करेंगे r से तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि sir हमारा जो result आया था 100100 ये binary number है इसको हम decimal में कैसे convert करेंगे तो हमने बताया कि आपको 2 से multiply करना है परते एक digit में देखिए 2 और power कहां से शुरू करना 2 to the power 0 से 2 to the power 0 into 0 बीच में plus दीजिए 2 to the power 0 into 0 2 to the power 1 into 1 plus 2 to the power 2 into 0 plus 2 to the power 3 into 0 plus 2 to the power 4 into 0 plus 2 to the power 5 into 1 देखिए ये था आपका 0 sorry ये 0 हो गया ये 0 के बाद 1 होगा 1 के बाद 2 2 के बाद 3 3 के बाद 4 4 के बाद 5 and 5 के बाद 6 यह 7 बीच है ठीक है यह इसा ही सुरू करना है यह जो भी बेस रहेगा यह 0 से सुरू करते है और up to up to बढ़ते जाते है चली यह तो 0 है 0 है यह 0 हो गया 2 to the power 2 it means 4 हो गया 4 यह 0 हो गया यह 0 हो गया यह 0 हो गया यह 0 2 to the power 6 यह होता है 60 2 to the power 5 बदते 64 ठीक है यह हो गया 64 तो 64 and 4 68 यह क्या हो गया 68 this is your decimal equivalent of this binary number ठीक है यह decimal equivalent हो गया यह binary number system का तो हम लोग अब देखते हैं इसके बाद कि sir यदि octal number हो तो उसको decimal में कैसे convert करेंगे यदि 3 4 को यह octal number है तो इसको भी same process जैसे यहाँ पे हम लोग process follow किये कि यहाँ पे इधर से इधर आने के लिए 2 से multiply किये तो octal to a decimal जाने के लिए 8 से multiply करेंगे 8 to the power 0 into 4 and plus 8 to the power 1 into 3 this become 24 and 8 to the power 0 it means 1 and 1 into 4 4 this becomes 28 this is your decimal equivalent sir यदि hexa decimal number हो just suppose जैसे 1a यदि यह number ले ले तो 1a stands for 1 and a stands for 10 ठीक है तो यह यदि number हो तो इसको यदि हमको decimal में करना है process same है यह 16 है यहां जब 8 से हम लोग multiply कर रहा है तो यहां 16 से करेंगे 16 to the power 0 into 10 and plus 16 to the power 1 into 1 this becomes 16 and this 16 to the power 0 becomes 1 and 10 तो this becomes 10 तो 16 plus 10 and this is equal to this is equal to 26 तो 26 तो यह मेरा हो गया decimal equivalent यह decimal equivalent हो गया मेरा इस hexa decimal number system का तो अभी हमने जाना कि total 6 conversion हमने अभी सीखा कि यदि decimal में number हो तो उसको binary में कैसे convert करेंगे decimal है उसको octal में कैसे करेंगे decimal है उसको hexa decimal में कैसे convert करेंगे और repeat process कैसे जाएंगे ठीक है यहां तक में sir कोई problem नहीं है कोई समस्या नहीं है अब जो सवाल जैसे पूछे हैं जैसा problem दिया हमने आपको important question उस पे आते हैं कि इस पे based जो question था important question वो किस तरह से था हाँ video short एकदम short में पढ़ाया जा रहा है कि जल्दी जल्दी आपकी खतम हो तो बहुत चीजिया इसी होती है कि धीरे धीरे बहुत ज्यादा समझ आता है लेकिन चुकि यह last hour है तो इसमें हम लोग उसी के accordingly चलेंगे चली अब आते हैं सबसे पहले जो सवाल है हाँ पहले decimal point वाला देख ले तो जैसे एक सवाल था 74.25 this is your decimal number और इसी को convert करने आपको बोला गया है इसी को convert करने बोला गया है बाइनरी में इसी को convert करने बोला गया है और इसी को convert करने बोला गया है hexadecimal number में तो देखे यह जो integer part है उसके लिए same process होता है integer part के लिए decimal to binary भी same है decimal to octal भी same है decimal to hexadecimal यानि 74 को यदि हमको binary में convert करना है तो 2 से divide करना होगा I think यहां पर 37 होगा previous जो हमने किया था साइच 74 यहां पर हमने 36 कर दिया वहां पर आप लोग सुधार देंगे this is 37 तो this becomes 0 2 से फिर करेंगे this is 18 becomes 1 2 से फिर करेंगे 9 times करेंगे 0 2 से फिर करेंगे 4 times करेंगे this becomes 1 2 से फिर करेंगे this becomes 0 2 से फिर करेंगे 1 this becomes 0 यानि 1 0 0 1 0 1 0 this is your binary equivalent इससे previously यदि हम 74 लिये होंगे I think यदि याद नहीं है मुझे यदि लिये थे 74 तो उसको सुधार लेजिएगा 72 था तो सही था यह था binary integer पार्ट का इसके बाद हम लोग point डाल देते हैं इसके बाद यह 0.25 को कैसे हम लोग convert करते हैं उस पे आते हैं ठीक है यदि decimal to हम कोई भी fractions में जाते हैं तो कैसे जाते हैं उस पे आते हैं इसके लिए हम regular multiplication जाते हैं fraction पार्ट के लिए याद रखेगा यहाँ पे हम phrase यहाँ लिख देते हैं fraction पार्ट के लिए यदि यही fraction देखेगा यह fraction यदि हम इस decimal में fraction है और इसको binary में convert करना तो one line में कैसे करेंगे उसको हम लोग समझते 0.25 है यहाँ तक integer पार्ट में हम divide करते हैं और fraction पार्ट के लिए successive multiplication मतलब multiply करेंगे हम 0.25 को किस से multiply करेंगे 2 से मेरा result क्या आएगा 0.5 इसका integer पार्ट को हम लोग यहाँ लिखेंगे और इसका fraction पार्ट जो है इसका integer part को यहां लिखेंगे और इसका जो fraction part है उसको फिर से slide करके नीचे लिखेंगे 0.5 into 2 This becomes 1 अब देखे 1.0 यानि कि आपका यहां पे खतम हो गया यानि कि 0 and 1 यहां पे हम उपर से नीचे लिखते हैं याद रखें इसका integer part को हम लोग नीचे से उपर लिखे थे और fraction part को हम क्या करते हैं उपर से नीचे लिखते हैं यानि 0.01 This is your binary equivalent of this decimal number system यदि यही decimal number system को आपको बोल दे octal में convert कीजिए तो क्या करेंगे तो हमने बताया कि decimal integer part का जो fractions हम लोग करेंगे वो same करेंगे यानि 74 को यदि हमको octal में convert करना तो 8 से divide करना होगा और 8 से divide कुछ इस तरह से होगा 9, 8 जा 72 8 becomes 8 and further 8 से करेंगे 8, 1, 1, 1 यानि 1, 1, 2 This is your integer part of 74 in octal number system and जब यहाँ पे फिर आजाएंगी fractions की तो यहाँ पे जैसे 2 से यहाँ 8 से divide किये हैं तो यहाँ पे fraction part को किस से multiply करेंगे 8 से multiply करेंगे यह देखे यदि आप इसको 8 से multiply किजिएगा तो यह आपका बन जाएगा 2 देखे आपका defined है 25 into 2 यानि कि 2.0 यानि इसका fraction part तो 0 ही बचा फिर फरदर रुख जाएगा यानि 1.112.2 इस यह उक्टल equivalent of this decimal number यदि यही decimal number system दे दे और बोल दे hexadecimal number में convert किजिए तो कैसे करेंगे उस पे आते हैं हमने बताया integer part में कोई छिड़ छड़ने प्रोसेस सेम रहेगा 74, 16 4 time में 64 and becomes 10 या देखिए 10 बच गिया आपका यानि कि 4 A 10 को हम लोग hexadecimal में A में लिखते हैं ठीक है उसके बाद यहाँ पे जो 0.25 आया यह था आपका 0.25 इसको हम लोग क्या करेंगे अबर 16 से करेंगे 16 से करेंगे तो जब आप 16 से इसको करेंगे तो आपके पास answer आजाएगा 4 and फिर आपका rest खतम हो जाए 4 A.4 This is your hexadecimal equivalent of this decimal number system चले तो अभी हमने 3 conversion को completely सीखा कि यदि decimal में cable integer रहेगा तो उसको binary में कैसे convert करेंगे decimal में cable integer रहेगा तो उसको कैसे octal में convert करेंगे और decimal में cable integer रहेगा तो उसको hexadecimal में कैसे convert करेंगे साथ साथ हमने सीखा कि यदि decimal में integer और fraction दोनों रहेगा तो उसको हम binary में कैसे convert करेंगे decimal में integer और fraction दोनों रहेगा उसको octal में कैसे convert करेंगे decimal में integer और fraction दोनों रहेगा उसको hexadecimal में कैसे convert करेंगे ये तीन complete conversion हमने सीख लिया है इसके बाद हम लोग आएंगे important question में पहले और तीन complete conversion सीखते हैं और फिर फर्दर आएंगे हम important question में अब आते हैं अब हम लोग आते हैं ये हमने सीखा अब आते हैं कि यदि मेरा इस side का part इंटीजर और fraction इस side का part भी मेरा fraction में हो जैसे मान के चलिए ये number है 1001010.01 ये कोई binary number है और इसको भोल दे decimal number में तो binary simple binary रहेगा cable integer part का binary रहेगा point नहीं रहेगा तो हम लोग start कहां से कर रहे थे याद कीजिए हम लोग आईसे कर रहे थे binary को decimal में लाने के लिए 2 to the power 0 into 0 देखे इसके लिए ये लिखते थे 4 plus 2 to the power 1 into 1 4 plus 2 to the power 1 into 0 इस बीट के लिए 4 plus लिखते थे 2 to the power 2 into 1 4 plus 2 to the power 3 into 0 4 plus 2 to the power 4 into 0 4 plus 2 to the power 5 into 1 ये हम लोग 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 0, 1 देखे याँ missing हो गया 0, 2 to the power 0 into 0, 2 to the power 1 into 1, 2 to the power 2 into 0, 2 to the power 3 into 1, 2 to the power 4 into 0, 2 to the power 5 into 0 and 2 to the power 6 into 1 ये हम लोग लिखते हैं इंटीजर पार्ट का तो यदि इसको हम लोग पहले कालकुलेट कर लें ये तो 0 हो गया, ये 0 हो गया, ये 2 हो गया, ये 0 हो गया, ये 8 हो गया, 8 हर दो 10 हो गया और ये 2 to the power 6 हो गया यानि कि 64 64 8 and 2 बाकी सब 0 हो गया यानि कि यह हो गया 74 फिर point दे देंगे अब देखें यहाँ पे शुरू हमने यहाँ से क्या था 2 to the power 0 यहाँ करेंगे 2 to the power minus 1 into 0 यहाँ पे point के बाद plus 2 to the power minus 2 into 1 यह पार्ट 0 हो गया और यह हो गया 1 by 4 and 1 by 4 becomes 0.25 so 74.25 this is your decimal equivalent तो so simple conversion here तो यह भी complete हमने सिखा कि यदि binary bit में cable binary bit में रहे तो उसको हम लोग कैसे convert करेंगे और binary bit में भी यदि fraction रहेगा तो उसको simply क्या करेंगे इधर से 2 to the power 0 से इधर बढ़ते है 2 to the power 0 2 to the power 1, 2 to the power 2, 2 to the power 3, 2 to the power 4, 2 to the power 5 and 2 to the power 6 उसी तरह से इधर गटेंगे 2 to the power minus 1, 2 to the power minus 2, 2 to the power minus 3, 2 to the power minus 4 and finally calculation को लिख देंगे चली next है मेरा कि यदि 1, 1, 1, 1, 2.2 this is your octal number यदि इस तरह से fraction में octal number रहेगा तो कैसे convert करेंगे सरफ so simple here to 8 to the power 0 into 2 ये तो हम लोग integer part के लिए करते थे 8 to the power 1 into 1 and 8 to the power 2 into 1 ये integer part के लिए करते थे तो plus यहाँ पर करते 8 to the power minus 1 into 2 चली ये हो गया minus 1 into 2 यानि कि आप यहाँ पर देखोगे this becomes 64, this becomes 8, this becomes 1 into 2, this becomes 2 and this becomes 2 by 8, यानि कि 1 by 4, चली 64, 74 and plus 0.25, this becomes 74.25, चली यहाँ तक सर, चीज़ें clear हो गई, तो यही चीज यदि hexadecimal number system में रहे और fraction में रहे, just suppose यह hexadecimal हम लेते हैं, 4a.4, 4a.4, यहाँ भी कुछ नहीं करना है सर, so simply, integer पाट यह है, यहाँ 16 to the power 0 into a, plus 16 to the power 1 into 4 and यहाँ पे plus 16 to the power minus 1, point के बाद है, इसलिए minus 1, 4. तो this becomes 64 and plus this becomes a, 16 to the power 0 क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा. and plus 4 by 16 and this becomes 1 by 4 and this becomes 10, यहाँ 74 plus 0.25, यहाँ 74.25, this is your decimal equivalent. यानि आभी तक हमने जो सीखा, यह total 6 conversion completely हमने जाना, कि सर, यदि decimal में रहेगा, तो उसको binary में, binary में रहेगा, तो decimal में decimal रहेगा, octal में octal रहेगा, उसको decimal में decimal रहेगा, उसको hexadecimal में hexadecimal रहेगा, उसको decimal में कैसे convert करेंगे. चलिए अब रही बात कि sir binary to octal कैसे करेंगे octal to binary कैसे करेंगे octal to hexa कैसे करेंगे hexa to octal कैसे करेंगे तो ये total 6 conversion हम सीख लिए 6 conversion के बाद total 6 conversion और तुरत जल्दी में सीख जाते हैं और उसके बाद जो important questions है और सारे conversion के सारे सवाल आपसे बन जाएंगे बस patience रखिए और मेरे साथ पढ़ते जाएंगे note करते जाएंगे copy में आखरी hour भी है तो note करते जाएंगे ठीक है आपको फाइदा मिलेगा चलिए तो अब आते हम सबसे पहले देखिए आपको binary to octal, octal to hexa जाने के लिए जब आप class करते हैं तो बहुत detail में जाते हैं पहले 3 bit binary में जाते हैं फिर 4 bit binary में जाते हैं अभी चुकी वक्त कम है इसलिए बहुत ही concise way में हम समझेंगे चीज़ों आपको थोड़ा बहुत remind बस याद रखना है जैसे अभी हमने बताया इस पूरे graph के पारे में एक ही चीज़ हमने आपको बताया कि decimal to any radix मतलब आपको decimal से किसी भ d base में जाना हो r base में जाना हो तो इधर से इधर जाना है तो r से divide करना और तब तक करना जब तक remainder r से कम ना आ जाए और any radix से decimal में जाना हो तो इधर से इधर जाना तो r से multiply करना और r से किस तरह से multiply करना पड़ते एक bit में यह हमने बता दिया बस इस concept को याद रखेगा आप किसी भी number system में change कर सकते हैं चली अब हम आते हैं इसको जानने से पहले मतलब binary से octal और binary से hexa जानने से पहले एक छोटा सा चीज हम जानेंगे और वो है 8421 यदि हमारा पुराना वीडियो था कोई देखे होंगे तो बहुत आसानी से समझ जाएंगे simple 8421 के help से हम लोग चुकि अभी हम details में नहीं जाएंगे सिर्फ 8421 के हिसाब से हम लोग 0 से लेके 15 तक कैसे लिख देंगे उसको जानेंगे ठीक है देखे यदि 3 bit का चाहिए तो हमको 421 यानि 3 bit binary चाहिए तो 421 ही काफी है लेकिन 4 bit चाहिए तो 8421 चली तो 4 bit में हम लोग जो numbers को define करते हैं वो कहां से कहां तक करते हैं वो होता है n is equal to 2 to the power n minus 1 ठीक ब्याद रखेगे यानि कि यदि 3 bit में number लिखाना है तो ये n हो गया 2 to the power 3 minus 1 यानि 7 यानि 0 से 7 तक number decimal number को define करने के लिए हम लोग 0 से 7 तक 3 bit में define कर सकते हैं वायल जब यहां पे 2 to the power 4 minus 1 हो गया यानि कि numbers of bit यदि 4 होंगे तो 4 bit के combination से हम 0 से 15 तक decimal number को represent कर सकते हैं समझ गया यानि कि 7 के बाद 8, 9, 10, 11 को represent करने के लिए हमको minimum कितना चाहिए 4 bit का requirement है तो फिलहाल यह तो जान रहा है तो यह 4 bit हम लेके चलते हैं simple 0 से 15 तक तो आपको कोई भी number यदि आप बोलेंगे देखे तुरत में binary कर से change होगा जैसे मान के चलते हैं 12 हमको चाहिए ठीक है तो सबसे बड़ा से लेके चलेंगे 12 के लिए 8 चाहिए होगा बिल्कुल चाहिए होगा जो चाहिए होगा उसको 1 कीजिएगा 4 चाहिए होगा बिल्कुल चाहिए होगा 8 और 4 12 हो गया यह 2 नहीं चाहिए 1 नहीं चाहिए 1 1 0 0 यह होगया binary equivalent कि इसका 12 का आप चेक करके देख लो यह आप 20 करोगे 6 times this becomes 0 2 3 this becomes 1 sorry 0 and 2 1 1 this becomes 1 1 0 यानि कि हम directly 4 bit को लिख रहे हैं 0 से लेके 15 तक इसा calculation करने का जरूरत नहीं है हमें ठीक है चलिए यह 9 को लिखना है तो 8 चाहिए बिल्कुल चाहिए हमने बोला कि बड़ा से चलिएगा 4 चाहिए नहीं चाहिए 2 चाहिए नहीं चाहिए 1 चाहिए 8 और 1 9 होता है यह आपका binary 4 bit में हो गया ठीक है चलिए हमको 7 चाहिए तो 7 के लिए हमको 4 bit चाहिए ही नहीं 7 के लिए हमको कितना bit चाहिए तीन बिट चाहिए तो उसके लिए क्या लिख देंगे वन वन देखे चार दो छे और एक साथ आई होप आप यतना चीज समझ गए होंगे ठीक है तो इन चीजों को पकड़के मतलब क्या है कि यदि आपको चार बिट बाइनरी लिखने थे तो समझ गए है कि कैसे लिखेंगे यदि यह 8,4,2,1 के वल याद है तो यदि कोई बोल दे अचानक से कि 10 का बाइनरी लिखिए और आपको सिर्फ याद है 8,4,2,1 चलिए 8,4,2,1 तो 10 लिखने के लिए 8 चाहिए तो चाहिए 4 चाहिए नहीं चाहिए ज्यादा हो जाएगा 8 और 2 चाहिए 10 बस हो गया मेरा काम 1010 यही यह बाइनरी आपका किसका 10 का बाइनरी है अब चेक कर लेना सर 9 चाहिए तो 8 चाहिए बिल्कुल चाहिए 4 चाहिए नहीं चाहिए 2 चाहिए नहीं चाहिए 8 और 1 चाहिए यह दोनों नहीं चाहिए one zero zero one this is your binary चलिए यहां पर काम खतम हो गया हम यतना समझ गए कि सर हम लोग कैसे तीन बीट और चार बीट बाइनरी में लिख देंगे तो जीरो से साथ के लिए क्या करना तीन बीट और जीरो से पंदरा के लिए कितना चार बीट में रिप्रिजंट करेंगे तो ओक्टल देखें अब आते हैं बाइनरी टू ओक्टल में ठीक है एकदम सिंपल one में बे में आएंगे बाइनरी टू ओक्टल ठीक तो कितना बड़ा से बड़ा यदि बाइनरी हो तो उसको ओक्टल में कैसे कनवर्ट करेंगे उस पे हम लोग आ रहे हैं जैसे one one zero zero one one zero zero one one यदि यह बाइनरी नंबर है और इसका ओक्टल कनवर्सन बोल दे तो ओक्टल चुकी कितने नंबर zero से seven तक defined है यानि ओक्टल जो है वो तीन बीट में आप define कर सकते हैं ओक्टल को तो चलिए यदि कोई भी बड़ा से बड़ा बाइनरी नंबर हो तो यदि उसको बोल दे ओक्टल नंबर में कनवर्ट कर दे तो रूल्स कहता है कि आप LSB से तीन बीट का ग्रूप बनाए इधर से एक दो तीन फिर इधर से एक दो तीन फिर इधर से एक दो तीन और यहां पर देखे कुछ नहीं है तो जीरो जीरो मान लीजिए चलिए अब देखे आपको हम बताए चार दू एक का फर्मूला यहां चलेगा आठ चार दू एक देखे तीन बीट के लिए चार दू एक चाहिए तो यदि इसको देखेगा तो चार है इसमें तो नहीं है सर दो है सर है सर एक है सर है सर तो दो और एक तीन सर यह चार है सर और दो है कितना होग यह अच्छे हो गया यह सर केबल चार है सर और यह केबल एक है सर यानि 1463 is the octal equivalent of this binary number सर binary to octal हो गया now similar way में यदि आपको कोई octal number दे दे और बोल दे उसका binary conversion की जैसे यही octal number है तो रूल्स कहता है कि परते एक octal number यहां देखे चार octal number है पहला octal number एक दुसरा चार तीसरा छे और चौथा तीन तो यह परते एक octal number को आप तीन तीन बीट में लिखिए तो देखे तीन को लिखना है तो चार चाहिए नहीं चाहिए सर दो चाहिए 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 एक चाहिए चाहिए सर यहां पर एच्छे है चार चाहिए चाहिए सर दो चाहिए चाहिए सर और कुछ नहीं चाहिए यहाँ चार, चार चाहिए सर, दो एक नहीं चाहिए, यहाँ पर सर 001, इस इस यूर बाइनरी ग्वेलेंट अफ देस अक्टल नंबर, चेक कर लो, यही चीज़ आ गया, तो अभी हमने सिखा कि सर, बाइनरी से अक्टल कैसे कनवर्ट करेंगे, और अक्टल से बाइनरी कैसे कनवर्ट करेंगे, सिमिलर वे में हम लोग सिखते चले, कि सर, बाइनरी नंबर दिया हुआ है, तो उसको hexa में कैसे convert करेंगे और hexa दिया हुआ है उसको binary में कैसे convert करेंगे तो देखे यदि यही नमबर दे दे कोई भी बड़ा सा 101100110 यह कोई binary नमबर है और इसको बोल दे इसकी hexa में convert किजिए तो देखे binary से octal में जब जाते हैं तो 3 bit का group बनाते हैं LSB से और binary से hexa में जाते हैं तो 4 bit का group बनाते हैं याद रखेगा एक, दो, तीन और चार एक, दो, तीन और चार बस खता मर यहां कुछ नहीं है तो एक, दो, तीन, चार कर दीजिए चली इसको हम लोग इस formula पे लेके चलेंगे 8, 4, 2, 1 में इसको हम लोग 4, 2, 1 एक पे चले थे और यह क्या है? 8, 4, 2 क्यानि 8 नहीं है सर, 4 और 2 कितना हो गया? 6 यहां सर, 4 और 2 कितना हो गया? 6 और यहां कितना हो गया सर? 6 तो 1, 6, 6 this is your hexa decimal equivalent of this binary तो सर, binary to hexa हमने सीख लिया सर, hexa to binary कैसे करेंगे? तो similar जैसे यहां पे octal to hexa किये थे कि each octal number को क्या किये थे? 3 bit binary में convert किये थे यहां पे each hexa number को क्या करेंगे? 4 bit binary में करेंगे तो 4 bit लिखने के लिए देखे 6 को लिखना है, तो 8 चाहिए सर नहीं चाहिए सर, 4 चाहिए सर चाहिए सर, 2 चाहिए सर चाहिए 4 अर्दू 6 होता है सर, खतम यहां भी सर 8 नहीं चाहिए, 4 चाहिए 2 चाहिए, खतम, यह हो गया और इसके लिए सर 1 चाहिए, बाकि कुछ नहीं चाहिए, यह देखे, यह आपका जो binary हो गया, this is this hexa decimal का binary हो गया तो सर हमने सीखा कि binary से octal कैसे convert करेंगे octal से binary कैसे convert करेंगे, binary से hexa decimal कैसे convert करेंगे hexa decimal से binary कैसे convert करेंगे अब थोड़ा हम लोग सीख लेते हैं कि यदि इसके बाद भी decimal number, decimal points हो, मतलब यदि कहने का मतलब है कि आपके पास यदि binary कुछ इस form में दे दे one one zero one one point one one zero ठीक है, और one one ये देखिए, one one zero and one one ये रहा, तो क्या करेंगे ये binary number दे दिया ठीक है, और ये binary से octal बोलेगा, तब कैसे करेंगे, तो यहां से group बनाते, lsb से देखिए, one two three point से पहले, one two three, और one one, ये कितना हो गया, sir तीन हो गया, और ये कितना हो गया, sir तीन हो, और यहां पर इधर से grouping करेंगे, one one zero ये कितना हो गया, sir, चार अर्दू छे हो गया, sir, और ये one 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 this becomes safe, यानि 33.67 ये हो गया, sir, मेरा octal equivalent of this number यानि fraction में यदि मेरा binary हो, तो उसको हम कैसे लिखते है, octal में ये हमने सीखा, तो यदि fraction में octal हो तो इसको binary में कैसे लिखेंगे वो सीखते हैं, तो हमने बताया कि जो integer part है, उसमें each lsb से तीन-तीन bit में लिखते हैं, चार चाहिए, sir नहीं चाहिए, sir दू चाहिए, sir, चाहिए, और एक चाहिए, sir, चाहिए यहाँ, sir, चाहिए, sir, नहीं चाहिए, दो चाहिए, एक चाहिए this is three, this is three, बीच में point दे देंगे, यहाँ, sir, six है, तो six को लिखते है, one one zero, seven को, sir, one one one, so this is your binary equivalent of this octal number तो, sir, यह complete number का, हम binary to octal भी सीख गए, और octal to binary भी सीख गए, similar way में, यदि hexadecimal में भी fraction हो, जैसे यहाँ पे point one one zero one one zero रहे, तो कैसे करेंगे, sir, तो सीधी सी बात है, इधर, इधर से चाहर ग्रूप बनाते थे, point के बाद इधर से चाहर ग्रूप बनाएंगे, यानि कि इधर में, इधर से इधर चाहर ग्रूप बनाते थे, और point के बाद इधर से इधर चाहर ग्रूप बनाते हैं, जैसे यहाँ पे इधर से इधर ग्रूप बनाते हैं, जैसे को B से, 2L को C से, 13 को D से 14 को, 13 को D से तो यहां क्या लिखेंगे? D उसके बाद क्या है sir? 1, 0 तो बाद में 2, 0 लगा देते हैं तो कितना हो गया यह? 8 है sir तो this becomes 166.D8 This is your hexadecimal equivalent of this binary number अब sir, यदि यही hexadecimal number रहेगा और यही hexadecimal number रहेगा और बोल देगा कि क्या खाते हैं आप इसको binary में change कीजिए, तो कई से करेंगे? तो this is, इसको 4 bit में लिखेंगे 0, 0, 0, 1 इसको 4 bit में लिखेंगे 0, 1, 1, 0 इसको 4 bit में लिखेंगे point D को लिखेंगे 1, 1, 0 sorry, D this becomes 13, 8, 4, 12 और एक तेरह, sorry, 8, 4, 12 चाहिए, और एक तेरह इसको 8 चाहिए, sir 0, 0, 0 चलिए, कोई दिक्कत ने, this is your what? this is your binary equivalent of this hexadecimal number system चलिए, sir, यह total हम लोग अभी तक जो सीखें conversion, वो 10 conversion सीखें, 10 के बाद फिर क्या है, sir, octal to hexa octal to hexa and hexa to octal तो octal to hexa और hexa to octal two step conversion है, sir, बहुत असान है octal को पहले आप hexa में convert कर लीजिए, sorry, octal को पहले आप binary में कर लीजिए simple हमने जानते हैं कोई भी octal number है, उसको binary में convert करने के लिए, each octal number को 3 bit में लिखते हैं, अब आपके पास एक complete binary आया तो binary को आप hexa में कर लीजिए मतलब क्या कीजिएगा LSV से 4-4 bit का group बनाईएगा, यह two step conversion है तो यह तो बहुत simple था, sir और reverse ऐसा ही करते हैं, hexa two octal में hexa को पहले binary में करते हैं, और फिर octal में करते हैं, यह था, sir, number system conversion, I hope जल्दी जल्दी में आपको चीज़े समझ में आई होंगी, अब इस पे based जो question पूछा गया है, जो कि electrical fourth और EC fourth और triple E fourth के लिए अध्यन्द effort की और से जो important question दिया गया है उस important question को हम लोग discuss करते हैं, और वो आईसा question है, कि यदि आप उतना problem, वो चार problem मनाते हैं, तो करीब करीब conversion आपका complete हो जाएगा, तो इतना पढ़ने के बाद number system, conversion से आपका सवाल नहीं चूटेगा, हम उमीद करते हैं चीजे आपको समझ आई होगी, ठीक है तो देखिए, question क्या है, उस पे आते हैं हम लोग question हमने दिया था, पहला question था, convert the following ठीक है, convert the following अब क्या conversion था उस पे आते हैं चलिए, पहला conversion था ए में, one one sorry, one zero one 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 zero point one one zero one binary, को हम को किसमें change करना था decimal में change करना है, किसमे change करना है, octal में change करना है, और किसमे change करना है, hexa decimal में change करना है, sir ये question था आपका, तो इसको यह देखे, ये binary number है इसको decimal में convert करना तो अभी हमने बताया, जब भी number system हो, confuse ना करे, यहाँ पे एक तुरत से लिखिया decimal, binary, octal hexa, sir हमको क्या conversion है, sir decimal को binary में करेंगे, two से divide करेंगे, यहाँ से 8 से करते थे, यहाँ सोला से करते थे, divide यहाँ क्या है, sir, binary two decimal है, तो यहाँ two से क्या करना पड़ेगा, sir, multiply करना पड़ेगा, तो यहाँ, sir, fraction part है, तो पहले integer part को लिख देते हैं, यहाँ से लिखते है, sir, two to the power zero or into this bit, plus sir, two to the power one into this bit, plus sir, two to the power two into this bit, plus sir, two to the power three into this bit, plus sir, two to the power four into this bit, plus sir, two to the power five into this bit, yes, sir, इधर से इधर हमने लिख दिया, बीच में अब यहाँ पे आगिया decimal point, decimal point के लिए, इधर से इधर लिखने के लिए, हम लोग क्या करते है, sir, तो two to the power minus one करते, two to the power minus one into one, plus two to the power minus two into one, plus two to the power minus three into zero, plus two to the power minus four into one, यह हो गया, sir, अब आते हैं, sir, यह तो zero हो गया, यह कितना हो गया, 32, यह कितना हो गया, sir, eight हो गया, ये कितना हो गया sir 4 हो गया ये कितना हो गया sir 2 हो गया ये कितना 0 ये कितना हो गया sir 0.5 हो गया sir ये कितना हो गया sir sir 0.25 हो गया sir ये कितना हो गया sir तो sir 0.1 कितना हो जाएगा 125 हो जाएगा I think ये कितना हो जाएगा sir तो 0.0625 आई थिंक यह होगा ठीक है तो आप इसको समूचे को जो जोड़ेंगे 32, 44, 44 46.75 and I think 0.06 होगा 7 625 यह आजाएगा आपका पूरा यानि कि 44, 46 44, 46 46 देस्मल लाओ 5 7 5 प्लस 0.0625 यानि कि करीब करीब यह आजाएगा 7.625 ठीक है तो यहां तक आप जो है इसको कनवर्सन सीख लीजिएगा दूसरा क्या है यही बाइनरी नंबर को यदि अक्टल में करना तो प्रोसेस सेम था कि सर LSP से 3, 3 बीट का ग्रूप बनाना और सिंपल लिखना यानि कि यहां से 1, 2, 3 लिखेगा 1, 2, 3 लिखेगा यह 5 हो जाएगा यह सर 6 हो जाएगा इधर से सर 1, 2, 3 लिखेगा और यहां पर 1 है तो 0, 0 कर दीजिएगा एक सर डेसमल में करना है तो चार-चार बीट का ग्रूप बनाना तो जो भी चार important questions जो है जिनके पास questions नहीं है important questions वो जो है वो download कर लिजिए PDF से मतलब आप में application अध्यन्द effort के application में important questions study material section में आपको मिल जाएगे अध्यन्द effort के channel को play store से आप लोग download कीजिए और study material section में जाएगे वहाँ पर important question DTM का आपको मिल जाएगा और वहाँ से ये जो number system का 4 problem 5 problem दिया हुआ है इतना यदि आप बना लेते या इतना lecture ही देख लेते है तो आपको अराम से number system conversion का सवाल नहीं छोटेगा तो next video में हम लोग देखेंगे इसके आगे का slot की आगे जो question क्या है इससे आपको question number one तो बन रहा है electrical बालो के लिए भी important है तो next हम लोग जो इसके lecture में देखेंगे वो theorem देखेंगे कि theorem से क्या सवाल था और वो उसका solution कैसे होगा पाच लेक्चर यदि आप हमारे साथ बने रहते हैं तो हम उमीद करते हैं कि आप at least pass कर जाएगा और पाच लेक्चर यदि आप पूरे ढ़ंग से मेहनत करते हैं पाच गंटे साथ गंटे हमारे साथ पूरे तीन दिन में तो उमीद करते हैं कि आप असानी से pass कीजिएगा अच्छे नंबर से pass कीजिएगा चलिए तब तक के लिए धन्यवाद जो इस चाइनल को अभी जो वीडियो जा रहा है ये कोई वीडियो देख के अपने पास नहीं रखिएगा ये request है examination इस बार जो examination है पहली बार आप लोग देख रहे हैं काफी phones हमारे पास आएं कि sir important questions के लिए और सब को पहुचा पाना भी संभव नहीं है तो आप अपने अस्तर से जितना हो सके वीडियो जो है fourth semester EC, EE और triple E वालो को share करें जिससे की वो exam में at least pass हो सके ठीक है एक idea लग सके पहली बार, चलिए धन्यवाद फिर मिलेंगे